पिछले वीडियो में हम लोगों ने capacitor and capacitance के introduction वाले पार्ट में ये जाना था कि different types of capacitor से depend करते हैं और इसके हिसाब से हमने spherical, cylindrical और parallel plate capacitor की बात की थी ये जान लें कि parallel plate capacitor most commonly and widely used type of capacitor है इसे साब से syllabus में इसकी पढ़ाई बहुत ही महत्वपुर्ण हो जाती है और हम इसको उस महत्व को देते हुए ही पढ़ेंगे तो सबसे पहले चुकि ये device है तो device में 3-4 part होते हैं जिसको हम लोगों हर device के लिए follow करना है सबसे पहला तो introduction तो जैसा कि introduction वाला part उपर लिख दिया गया है दूसरा part होता है principle अगर parallel plate capacitor का principle की बात करेंगे ठीक है तो principle इसका famous है ये आपका electro aesthetic induction है ठीक है induction charging में पढ़ा था वो यहां फिर से काम आएगा अब next part जो है construction and working की आती है तो construction में दो plate ले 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 हैं ठीक है और दोनों parallel होंगे एक बात यह है कि parallel इसका मतलब यह नहीं कि केवल आप rectangular plate ही लेंगे square plate ही लेंगे आप parallel plate कोई भी ले सकते हैं circular shape का हो सकता है regular हो सकता है irregular हो सकता है condition या है कि plate parallel होने चाहिए working screen पे आपको दीख रहा होगा दीरे दीरे आप उसको copy कर लेंगे क्योंकि आपको लिखना ही होगा तो इसमें एक source charge पहले वाले से जोड लेते हैं first conductor से जैसे ही source charge पहले वाले से आप जोडेंगे तो जोडने के बाद क्या होगा इस बात पर ध्यान देंगे इस पे charge पूरे surface पे spread हो जाएंगे जब पूरे surface पे charge spread हो जाएंगे तो इसकी कुछ surface charge density भी बन जाएगी discussion करेंगे बाद में चुकि ये positive charge आ गया है तो इसके opposite वाले में negative charge भी आ जाएगा due to electrostatic induction closure face पे और दूर वाले face पे इसके दो face हैं एक closure face और दूसरा दूर वाला face जैसे मेरा हाथ है इस तरफ charge है तो ये part जो है close है ये closure face इसकी बात कर रहा है और वो दूर वाले face दूर वाले face पे क्या हो जाएगा positive charge चला आएगा अभी दूसरे वाले end से ये positive charge को separate करने के लिए हटाने के लिए आप इसको earth से connect कर देंगे process कहला आता है earthing discuss electrostatic induction में भी हुगा था अब earth करने के बाद से क्या होगा earth से electrons आएंगे और आने के बाद से positive negative का combination बनाते जाएंगे तो opposite face जो दूर था further face वो neutral हो जाएगा यानि एक plate पे पूरी तरह से positive charge और दूसरे plate पे पूरी तरह से negative charge spread हो जाएंगे ये जो system आपको मिलेगा यही system क्या कहलाएगा एक parallel plate capacitor कहलाएगा ये complete system parallel plate capacitor कहलाएगा अच्छा neutral भी अगर इसको charge आप नहीं कर रहे हैं और दोनों plate को आपने रख दिया है तो उस case में ऐसा नहीं है कि positive वाले पे positive, negative वाले पे negative ऐसा नहीं होगा वो neutral रहेगा हाँ जब जोडेंगे source तब इस पे positive charge आने लगेंगे और ये negative charge जो earthing वाला है उस positive charge को पहले plate पे रोक के रखने का काम करेगा अगर कोई attraction ना हो तो वैसे हालात में ये positive charge फिर से conduct होकर के वापस हो सकता है लिख कर सकता है लेकिन जब ये negative layer of charge रहेगा ठीक है तो उसके कारण जितना हम positive charge देते जाएंगे capacity के मताबिक ये यहाँ पर जाकर के stationary रहने लगेगा static हो जाएगा तो अब आप आजाएए next part में next part क्या है आपको expression निकालना है ठीक है किसके लिए for capacitance अभी capacitor है तो उसका capacitance होगा और capacitance का expression आपको मालू होना चाहिए अभी बीच का जो जगा है बड़ा important है मैंने बताया था ना कि capacitor का capacitance basically उसके shape and size पे depend करता है और दूसरी बात उसके plate के medium plate के बीच के medium पे depend करता है और यहाँ पर medium अभी कुछ नहीं है मतलब हम air मान सकते हैं आप बोल सकते हैं with air in the gap gap में air है हाँ ठीक है अब इसके capacitance का expression find करने के लिए वापस हम आते हैं और यहाँ diagram वापस फिर से बनेगा diagram बना लीजिए कोई भी expression जब derive करें तो बीना diagram का मत किजिए कई बार exam में ऐसा मिलता है कि जब आपने इसको पोजेटिव चार्ज दे दिया इस सर्फेस पे पोजेटिव चार्ज आ गया है अच्छा इस सर्फेस पे अर्थिंग के बाद negative charges आपने इस सर्फेट करेंगे पोजेटिव चार्ज तो इस पे रहेगा नहीं ठीक है तो यह नेगेटिव चार्ज आपने इस प्लस सिगमा दूसरे वाले को भी आपको सेम एरिया का ही रखना है है और आपको एक चीज मालूम है कि induction से जो charge होता है q- is equal to हना q 1-1 by k यहाँ पर हम लोग conducting plate की बात करते हैं और जब conducting plate की बात कर रहे हैं तो k का value infinity होता है k का value infinity होगा तो अपने आप यह पार्ट 0 हो जाएगा यानि q- is equal to minus q जो induced charge यहाँ पर है minus q है अगर यह minus q है तो इस पर जो surface charge density होगा वो minus sigma होगा क्योंकि minus q by a हो जाएगा ठीक है इतने पार्ट आप पहले नोट कर लिए नोट करने के बाद अब ध्यान दे नेक्स्ट पार्ट में यहाँ पर positive charge से जोड़ा गया था इसलिए इसके potential को हम कुछ assume कर लेते हैं मान लेते हैं कि भी है और यह जो पार्ट है यह अर्थ से जोड़ा गया है मालूम है कि अर्थ से जोड़ने के बाद से अगर हमको potential difference लिखना होगा तो भी-0 that is equal to भी हो जाएगा reference distance हम इसको r1 ले लेते हैं तो r1 is equal to हम चुकी यही से start करता है जीरो लेंगे और यहां पर r2 is equal to हना r ले लिजे इस दोनों पी आर या d ले लिजे जनरली d लेता है तो आप भी d ही ले लिजे इस दोनों plate के बीच का gap कितना हो गया d हो गया अच्छा दोनों के extend insulating है इसलिए इसलिए charges नीचे के दरफ लिख नहीं करेगा यह भी ध्यान दें अगर एक conducting plate पे रख दें तब तो क्या होगा नीचे charge लिख करेगा तब वैसे के इसमें capacitor parallel plate के ही लिए हम बात कर रहा है नीचे वाले and electric potential difference क्या संबन्ध हो पिछले कुछ lectures में आपने देखे होंगे यह डेल्टा भी बाय डेल्टा आर को क्या लिखेंगे यह भी बात R2-R1 अभी इस case में जो हम देख रहे हैं वहां पर क्या लिख सकते हैं देखें यहां पर कोई चीज नहीं है air gap है और air gap के साथ electric field E0 लिखते है ठीक है not for nothing E0 electric field के जगह पर हमने E0 लिख लिए well अब यहां पर is equal to minus V2 के जगह पर तो 0 लिखना होगा minus V1 के जगह पर V लिखना होगा R2 के जगह पर D लिखना होगा और R1 के जगह पर 0 लिखना होगा तो यह आपको E0 is equal to कितना आया त्यान देजेगा यह V by D आया तो obvious है कि आप यहां पर लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं V is equal to E0 into D equation 1 अब मैं फिर वापस जाऊंगा जब आप गौस्टस लोग का application देख रहे थे application देखने में आपने thin seat of plate के कारण ठीक है अगर इस पर positive charge है ठीक है तो यहां पर आपने देखा था कि electric field sigma divided by two epsilon not होता है अभी एक चीच और अगर हमारे पास दो प्लेट हो जाएं तब क्या हो दो प्लेट के case में एक negative ओले प्लेट हो जाएं अब इस negative ओले प्लेट के कारण इस region में अगर sigma ही है तो same direction में electric field फिर से क्या होगा e is equal to sigma by two epsilon not दोनों को जोड़ देंगे तो e is equal to आपके पास sigma by epsilon not आ जाएगा लेकिन यह तो तब बात कर रहे थे जब thin seat था thin seat मतलब केवल single layer of charge उस पर disparate कर सकते थे ठीक है लेकिन यहां तो आप conducting plate की बात कर रहे हैं तो यहां ऐसा क्या कि हम क्या यह electric field बीच में sigma by epsilon not ही लिखेंगे या कुछ और लिखेंगे देखिएगा ध्यान से अगर यह conducting seat है और इसको q charge आपने दिया पहले single layer की बात करिए फिर आपको clear हो जाएगा कि कैसे हमने तो अगर आपने q charge दिया होगा क्या कि सामने वाले surface पे इधर q by 2 और पीछे वाले surface पे q by 2 अपने आप equilibrium condition में spread हो जाएगा अब अगर हम सामने वाले surface के कारण electric field e1 लिखते हैं तो यहाँ पर q by 2 into 2 epsilon 0 लिखेंगे और area भी रहेगा ठीक है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा q divided by 4 sorry q by sigma sigma divided by 4 epsilon 0 उसी तरह से अगर हम पीछे वाले surface का भी देखें तो ओ आपका e2 यह भी sigma by 4 epsilon 0 दोनों को जोड़िएगा तो add करने के बाद से आपके पास sigma by 2 epsilon 0 आ जाएगा तो conducting seat में भी माना गया है कि पूरे seat पे charge q दिये हैं तो forward और backward दोनों मिला करके जो electric field बीच में contribute करेगा और sigma by 2 epsilon 0 एक plate का और दूसरे plate का भी sigma by 2 epsilon 0 यानि between the two plates this electric field हम अगर यहां पर रखें तो एक का sigma by 2 epsilon 0 और दूसरे का sigma by 2 epsilon 0 is equal to आपके पास क्या मिल जाएगा e naught is equal to sigma by epsilon 0 यह equation 2 यह between the plate अब इधर की बात करेंगे electric field 0 होता है उधर की बात करेंगे तो भी electric field 0 होता है यह वहां पर calculation में clearly describe करके बताया हुआ है तो चलिए अब यहां पर from 1 & 2 सीधे यहां पर put कर लेजिए इस value को put कर लेजिए put करने के वास से तब e naught को sigma by epsilon 0 into t लिखा sigma q by a लिखा हुआ है वहां पर into epsilon 0 into t आप इसको क्या लिखेंगे तो यहां पर b is equal to था q को इधर लेके चले आईए तो b by q is equal to d by a epsilon 0 और अगर ऐसा करेंगे तो q by b is equal to a epsilon 0 by d ओके अभी q by भी याद कर रहे होंगे आप q by भी आपने देखा था जब capacitance का introduction हुआ था तो यह capacitance of capacitor है यह आपका a epsilon 0 और divided by d यह आपका capacitance of air gap capacitor मिल गया यह यह depend कर रहा है c proportional to area of plate प्लेट जितना ज्यादा area का होगा capacitance उतना ज्यादा होगा और c universally proportional to 1 by d मतलब क्या है कि capacitor plates जितने दूर रहेंगे capacitance उतना कम होगा करता है